deekshabhoomi जैसा है इसका लुक है और दो सौ उन्यासी एकड़ में ये बना हुआ है। तेलंगाना सरकार ने इसे बनाया है।
The biggest concrete stupa in South Asia also.
तो आप भगवान बुद्ध के चरण देख सकते हैं यहाँ पे। ये यहाँ का स्वास्तिक देखिए, हमारा स्वास्तिक अपना ऐसा ऐसा रहता है। ये भी सब buddha से लिए गए हैं और जितने भी हिंदू परंपराएं हैं वो सब Buddhism और jatak kathaye से चुराई गई है।
तो सिद्धार्थ को एक घोड़ा को ज़्यादा अफेक्शन होते दोनों के बीच में। उनका मास्टर जी ने जंगल चल गए बोल के ये खाना पीना छोड़ के आफ्टर सेवन डेज ये मर जाएगा। Mahaparinirvana, I mean death of Gautam Buddha in eighty years, eight zero. That's Kushinagar, Uttar Pradesh. Dharmachakra आपको दिख रहा है, इसको बोलते हैं धर्मचक्र प्रवर्तना बोलते हैं।
श्रीलंकन संस्कृति हमको पत्थरों पे देखने को मिलती है, देखिए वाह।
थ्री हंड्रेड के ईयर्स के बाद जो पूरा जो हिंदुइज्म वैदिक मत से पूरा कन्वर्शन हो रहा है Buddhism, इसलिए जो हिंदू लोग ने गुरु ने क्या सोचा, ऐसा छोड़ दिए तो टोटली हिंदुइज्म कोलैप्स हो जाएगा। बट इसको रोकने के लिए क्या किया, जो Buddhism को डेवलपमेंट के लिए जो डोनेशंस देते ना, इसको टोटली बंद कर दिया। इसलिए टोटली बाद में कोलैप्स होकर मट्टी में चला गया था, बाद में एक एक खुदाई में मिला है।
इस स्तूप में चारों ओर से कहीं से भी एंट्री कर सकते हैं और आप एक जैसे ही मूर्ति आपको चारों ओर मिलेगी। वाह, आप ऊपर का नज़ारा देखिए यार। तो hello everyone, welcome back to my channel. मैं आपको लेके आया हूँ बुद्धवनम। जी हाँ, आप अगर आपको यहाँ पे आना हो तो आपको आना पड़ेगा हैदराबाद से। तीन घंटे का रास्ता है, डेढ़ सौ किलोमीटर पर है बुद्धवनम। ये एक buddha stup है, थोड़ा deekshabhoomi जैसा लुक है इसका, तो इसको हम एक्सप्लोर करेंगे और आगे बताता हूँ कि इसमें क्या क्या खासियत है। तो चलो शुरू करते हैं हम आज का व्लॉग, तो एंड तक बने रहना। ये हम बुद्धवनम आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पीछे बुद्धवनम का लोगो लगा हुआ है, नाम लिखा हुआ है। और ये पूरे हमारे टूर वाले हैं, पूरे वाइट कपड़े पहन के आते हैं। तो वाइट कपड़े मतलब शांति का प्रतीक है, सफ़ेद कपड़े। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर हम यहाँ पे एंट्री जैसी करते हैं तो सामने में हमें दो हाथी दिखते हैं एंट्री में। बहुत ही ज़बरदस्त उसकी कारीगरी की गई है और बीच में एकदम अशोक चक्र है। ये अशोक सम्राट का ये सिंबल है, अशोक चक्र। और यहाँ पे देख सकते हैं पिकनिक भी आती है, बच्चे आए हैं छोटे, पिकनिक स्पॉट भी है ये। तो यहाँ पे इसका कुछ एंट्रेंस प्लाजा लिखा हुआ है यहाँ पे एंट्री में ही। काफ़ी टूर वाले यहाँ पे आपको लेके आएंगे। ये एक स्पॉट है अच्छा, जहाँ पे आप अपना समय बिता सकते हैं और भगवान बुद्ध के दर्शन करके आप तृप्त हो जाओगे, आपको पॉजिटिव एनर्जी आएगी। तो ये स्तूप थोड़ा दूर से हम अगर देख रहे हैं तो आप देखोगे कि ये deekshabhoomi जैसा है इसका लुक है और दो सौ उन्यासी एकड़ में ये बना हुआ है। तेलंगाना सरकार ने इसे बनाया है। चलो जैसे जैसे हम आगे जाते हैं मैं आपको बताऊंगा कि और इसमें क्या क्या खासियत है। ये देखिए अशोक चक्र कितना सुंदर दिख रहा है यहाँ पे कैमरे में, वाह। और इसको एक स्तंभ के ऊपर इन्होंने बनाया गया है, जो कि एंट्री में आपका स्वागत करने के लिए रेडी है। और कंपाउंड के अंदर आते ही हमें कुछ कलाकारी दिखेगी यहाँ पे, जैसे कि घोड़े है, कोई नर नारी हाथ जोड़े हुए हैं। ये सब यहाँ पे ये जो कला है ये बनाई गई है। मेरे ख्याल से ये पी ओ पी की है, बनाई गई है। पुरातन काल में ऐसा बनाया जाता था, जो लेनी वगैरह होती थी, केव्स बोलते हैं हम जिसे, buddha केव्स में वगैरह आपको ये ऐसी कलाकारी देखने को मिलती है हमें। तो देख सकते हैं यहाँ से लेके ये देखिए भगवान बुद्ध के चरण आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे। मैं पास में जाके दिखाता हूँ आपको एक बारी। ये देखिए भगवान बुद्ध के चरण और उनको नमन करते हुए दो नर नारी। और ये पुरातन औरतों के ये कपड़े पोशाक है, इसलिए उन्होंने ऊपर के कपड़े पहने नहीं है, नीचे में जो जिस तरह से पहनते थे वो उस तरह से है। ये देखिए पांच फनी वाले नाग है यहाँ पे। इस तरह से पूरे कंपाउंड में आपको ये आ, कलाकृतियाँ देखने को मिलती है। हमने ये अशोक चक्र क्रॉस किया, हमारे राइट साइड में हमें ये कुछ तो भी विहार जैसा दिख रहा है, हम उधर भी जाएंगे, लेकिन ये फ्रंट में ये पहले जो स्तूप है हम वहाँ चलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप, कैमरा not allowed. अब देखते हैं भाई कोई रोकता है क्या अपने को वीडियो बनाने से। देख सकते हैं आप इधर पंचशील के झंडे लगाए गए हैं और सामने स्तूप दिख रहा है हमें। तो अभी हम अंदर एंट्री किए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ का सरफेस जो है ये पूरा पत्थर का बना हुआ है। जो टाइल्स वगैरह लगी है थोड़ा पत्थर के पैटर्न में लगाया है इन्होंने। और ये थोड़ा स्लोप है, मतलब ज़्यादा सीढ़ियाँ नहीं है, चलते जाओ चार पांच सीढ़ियाँ है, फिर चढ़ते जाओ फिर चार पांच सीढ़ियाँ है। टोटल अगर आप गाइड वगैरह करते हो तो इसकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको पूरा एक घंटा लगेगा, क्योंकि ये स्तूप ही ऐसा है, थोड़ा इन्फॉर्मेटिव स्तूप है। यहाँ पे इन्फॉर्मेशन लेना बहुत ज़रूरी है, तब जाके समझेंगे आपको कि इस स्तूप का महत्व क्या है। और आपको बता दूं कि यहाँ पे भगवान बुद्ध के जन्म से लेके तो मरण तक का पूरा जो भी कुछ है उनकी उनका इतिहास वो यहाँ पे पत्थरों पे कोरा गया है। स्तूप के राइट साइड और लेफ़्ट साइड बहुत बड़ा भव्य गार्डन है और आप देख सकते हैं यहाँ पे थक गए तो बैठने की व्यवस्था भी है। अच्छे रंग बिरंगे फूल लगाए गए हैं यहाँ पे। इस तरफ शायद स्टैचू भी लगाया गया है, वहाँ पे दिख रहे हैं। हम कोशिश करेंगे वहाँ पे जाने की और दिखाऊंगा आपको, एक्सप्लोर करेंगे अच्छे से इस जगह को। तो एक्चुअली हमने गाइड हायर किए, तो आप देख सकते हैं यहाँ से ये ग्रीनरी है स्तूप के पास, और हमने गाइड हायर किए तो वो हमको बताते चलेंगे सब कुछ यहाँ की इन्फॉर्मेशन। तो पूरा इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश करूँगा मैं। तो चलो भाई शुरू करते हैं, हमारे गाइड है।
तो आपने अभी देखने के लिए इधर आए थे, उसको बोलते हैं बुद्धवनम प्रोजेक्ट बोलते हैं।
इसको भी और एक भी नाम है, इसको श्री पर्वत आरामा बोलते हैं। श्री पर्वत मतलब जब भी नागार्जुन कोंडा एक म्यूजियम है, इसका एंशिएंट नेम है श्री पर्वता। मतलब इसका पहले जो श्रीमुखा वाले के राजा ने उधर रूलिंग करने वाले, इसलिए नाम श्री पर्वता नाम आ गया था। इसको जो अभी बुद्धवन प्रोजेक्ट नाम लगा दिया है। Totally two hundred and seventy four acres इसमें, टू बोलिए two hundred seventy four acres है। इसमें जो thirty four acres Vipassana centre को दे दिया। अभी साइड में विपासना सेंटर, हम ध्यान कर, कैसे करना, कैसे आदमी जीवन में हमको क्लासेस, ट्रेनिंग क्लासेस मिलता है जो साइड में है। बिना जो प्लेस है we divided eight parts. Generally Buddhism ने अष्टांग मार्ग को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं। जो अष्टांग मार्ग के मिला ये पूरा प्लेस को आठ पार्ट डिवाइड किया। पहले जो अपने सामने देखे उसको बोलते हैं महास्तूपा। दो हज़ार साल के पहले अमरावती में जो बड़ा स्तूपा को सातवाहन राजा ने निर्माण किया था दो हज़ार साल के पहले। सो इसी स्तूपा का सेम मेजरमेंट हमने रीबिल्ड किया। ये टोटली कॉन्क्रीट स्तूपा है। जनरली स्तूपा मतलब आपको भी मालूम है, गौतम बुद्धा का समाधि को स्तूप बोलते हैं। तो हम स्तूप के अंदर नहीं जा सकते, पूरा पूरा मट्टी से ब्रिक से पूरा फुलफुल होते हैं। बट ये थोड़ा मॉडर्न से निर्माण कर रहे हैं, इसलिए इसके अंदर एक state archaeology museum, conference hall and ध्यान मंदिर भी इसके अंदर निर्माण किया। This is biggest concrete stupa in South Asia also. ये पहले सेकंड जो आप जा रहे हैं इसको बोलते हैं बुद्धा चरिता वनम। चरिता मीन्स हिस्ट्री। टोटली गौतम बुद्धा का लाइफ हिस्ट्री आप इसमें देख सकते हैं। थर्ड वन उधर एक जातका park है। एक्चुअली टोटल वर्ल्ड में हमको five forty seven Jataka tales available है। जातका टेल्स मतलब प्रीवियस बर्थ ऑफ सिद्धार्थ, आपको भी मालूम है। बट टोटल वर्ल्ड में five forty seven stories available. But इसी park में हमको चालीस स्टोरीज लगा दिया। But totally gardening pathway complete नहीं हुआ, ओनली पेडेस्टल लगा दिया। इसके साइड में ध्यान वनम मतलब इसी प्लेस में जो पाँच एकड़ जो श्रीलंका कंट्री को दे दिया, जो श्रीलंका Buddhism कल्चर आप इधर देखने के लिए देख सकता है, वो स्टैचू से वगैरह वगैरह। बट इसका साथ में और एक park है स्तूपा park. ये अमरावती का मॉडल है। जो हमारे इंडिया में सांची, सारनाथ, बोध गया में भी स्तूपा है, बट डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर में हम देख सकते हैं स्तूपा। जो हमारे इंडिया में होने का स्तूपा के साथ जो बुद्धिस्ट कंट्रीज है ना, Tibet, Thailand, Japan, Sri Lanka, Afghanistan, Pakistan and Nepal, जो ऑल बुद्धिस्ट कंट्रीज का स्तूपा मॉडल्स आप इसमें दे सकते हैं। इसको बोलते हैं मिनिएचर स्तूपा park. मैंने अभी तक बोला था पांच विभाग, इसके लिए अभी तक टोटली सेवेंटी करोड़ खर्च किया। ये actually state and central joint project. Starting में सेंट्रल गवर्नमेंट बीस करोड़ इसको प्रेजेंटेशन किया था, बाद में जो तेलंगाना गवर्नमेंट ट्वेंटी फाइव करोड़, बाद में जो Telangana tourism ने इसको डेवलपमेंट कर रहा है। This is only आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन। मैंने आपके बोला था ओनली पांच विभाग, अभी तीन बाकी है। तीन में छः जो तेलंगाना में Buddhism कैसे स्टार्ट हुआ एंड कैसे डेवलपमेंट हुआ, एक मॉडल park निर्माण कर रहा है। एंड सेवन्थ वन कृष्णा नदी के सामने Buddhism कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे डेवलपमेंट हुआ, एक और एक park निर्माण कर रहा है। And eight is Acharya Nagarjuna international research centre हम इधर निर्माण कर रहा है। इसमें ऑल बुद्धिस्ट कंट्रीज इन्वॉल्वमेंट आता है फ्यूचर में, बट इसके लिए प्लेस रेडी है, बट फंड्स के लिए वेटिंग। ये पूरा पांच विभाग में अब फाइव विभाग ऑल कंप्लीट हो गया। जस्ट ये साल मतलब मई फोर्टीन को जो तेलंगाना का मिनिस्टर के टी आर ने इसको इनाग्रेशन किया। And May sixteen Buddha Jayanti programme भी ज़्यादा फेस्टिवल किया था इधर। इसी प्लेस के बारे में टोटली ब्रीफ इंट्रोडक्शन इसका आपको बता दिया। अभी मैं आपको अंदर ले जाऊंगा, बट कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस को आपको बता के ले जाऊंगा। प्लीज़ आइए, आपको कुछ डाउट है तो आफ्टर मैं बताने के बाद आप पूछिए, मैं आंसर दे दूंगा।
यहाँ क्या है भैया?
बुद्ध पादास,
बुद्ध पादास, ओके, बुद्ध के चरण है यहाँ पे। यहाँ पे हमको शूज़ निकालने हैं, चलो भाई निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं, पहले आउटर देख सकते हैं, सही
थोड़ा चप्पल उतार के आना पड़ेगा।
देख सकते हैं यहाँ पे ये बुद्धा के चरण,
हाँ, मैं आपको व्हाट्सअप करूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं
बाप रे, ये देखिए।
भैया। प्लीज़
हाँ जी हाँ जी, तो यहाँ पे buddha के चरण है और इधर बाजू में आज आस पास में इसको फाउंटेन जैसा बनाया है, बहुत बढ़िया लग रहा है।
सर थोड़ा ज्वाइन प्लीज़। हाँ, करा सकता है, ऊपर आ जाओ सर, ऊपर
यहाँ से सब लोग हमारे ग्रुप वाले फ़ोटो निकालते हुए, मैं भी निकाल लेता हूँ।
सर, ऊपर आ जाओ सर थोड़ा। ओके ओके बस या सामने। ओके, स्टैचू के साथ उनका फ्रूट प्रिंट्स मतलब उनका पाद, धर्मचक्र, बोधि ट्री, स्वस्तिक सिंबल एंड महास्तूपा को इक्वल पूजा करता है। कोई बुद्धिस्ट लोग इसको अंदर आने के बाद पहले उनका बुद्ध पादा को प्रणाम करने के बाद पूरा प्लेस को देखते हैं। इसलिए हम पहले बार इधर आया था, पहले इधर आया था। अभी जो लोटस का पान दिख रहा है ना, अभी लोटस दिख रहा है इसके अंदर, ये लोटस के सेंटर में उनका पाद कहीं लगा दिया, आपको नेक्स्ट मालूम होता है। आइए प्लीज।
तो आप भगवान बुद्ध के चरण देख सकते हैं यहाँ पे। ये यहाँ का स्वास्तिक देखिए, हमारा स्वास्तिक अपना ऐसा ऐसा रहता है। ये भी सब बुद्धा से लिए गए हैं और जितने भी हिंदू परंपराएं हैं वो सब Buddhism और jatak kathaye से चुराई गई है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा मेटल का सेक्शन है इन्होंने कहा है। और ये ये गौतम बुद्ध है बचपन के, और वो उनकी माता है, पेड़ के नीचे उनका जन्म हुआ था और गौतम बुद्ध पांच कदम चले थे, तो वो उनका ये स्टैचू यहाँ पे इस तरह से बना गया है। पूरा मेटल का है ये, और कमल के फूल है वहाँ पे गिरे हुए। जितने कदम वो चले उतने कदम पे कमल के फूल गिरे हैं। और जो उन्होंने उंगली ऊपर उठाई है इसका मतलब ये है I am the special person in this world. तो आगे देखते हैं गाइड क्या बताते हैं हमको आगे। जैसे ही हम यहाँ पे आते हैं तो हमें ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलता है।
पहले एक बुढ़ा आदमी को देखेगा, बट इसी समय तक सिद्धार्थ को मालूम नहीं था आदमी बुढ़ा होते बोल के। बाद में एक पेशेंट को देखता है, बाद में एक डेड बॉडी।
लास्ट में एक साधु को देखेगा, सन्यासी, उनके पास अच्छा कपड़ा भी नहीं है, बट हाथ में जो भिक्षा पात्र होता है भीख मांग के खाने वाला। इसको देखने के बाद सिद्धार्थ ने उनका फेस में ज़्यादा सेटिस्फेक्शन, आंखें में लाइटिंग को ऑब्जर्व करते हैं। जो उनका आसमान चन्ना से पूछता है, उनके पास अच्छा कपड़ा भी नहीं, फिर भीख मांग के कारण उनका फेस में कुछ सेटिस्फेक्शन दिख रहा है, आंखों में लाइटिंग दिख रहा है, क्या कारण है बोल के। तो आसमान चन्ना ने बोलेगा ये पूरा फैमिली को छोड़ के सन्यासी बन गए बोल के। फिर इसी समय जो सिद्धार्थ का माइंड में डिफरेंट ऑफ क्वेश्चन शुरू होते हैं, जो असली सत्य क्या है लाइफ में बोल के, उन जंगल चल जाना, तपस्या लेना बोल के निर्णय लेते हैं। सो ऐसे निर्णय लेने के बाद फिर उन पैलेस को जा रहे हैं, अभी हम उधर जाएंगे। बट ये चार इंसिडेंट के बाद और एक भी कारण होते हैं उनका माइंड डिस्टर्ब होने, इसको रोहिणी रिवर है ना, रोहिणी नदी जलावती या रोहिणी रिवर, इसको उनका पिताजी एंड मदर इन लॉ होते हैं ना, दोनों के बीच में जो कॉम्प्रोमाइज करने के लिए बहुत कोशिश करते हैं, ये भी उनको माइंड को डिस्टर्ब होते हैं। ये पूरा पांच कारण से उन कंपलसरी जंगल जाना, तपस्या कर लेना, जो सत्य को मालूम कर लेना लाइफ में बोल के निर्णय लेते हैं। फिर उनको पैलेस जा रहा है सिद्धार्थ ने, ये भी पूरा मेटल का स्ट्रक्चर है। आइए प्लीज़।
तो I hope समझ गए होंगे आप, मेरे को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आगे। तो चलते हैं हम अभी आगे कि यही कारण नहीं है भगवान बुद्ध के घर छोड़ के जाने का, और भी एक कारण है रोहिणी नदी का जो समस्या चल रही थी उसको छुड़ाने के लिए उस
People, patient, dead body and साधु को देखने के बाद जब देखिए जो सेंटर में जो हमारा ह्यूमन लाइफ में जो इंपॉर्टेंट स्टेजेस, मतलब जन्म से मरण तक जो स्टेजेस होता है, ऑल स्टेजेस आप देख रहे हैं। लास्ट ऊपर दिख रहा है ना, सिद्धार्थ लाइफ में सत्य क्या है बोल के सोच रहा है। सो इसी सिचुएशन में उनका पैलेस को, पत्नी को, बेटा को त्याग करके जंगल चल जाएगा तपस्या करने के लिए।
जी
इसको बोलते हैं ग्रेट डिपार्चर, महाभिनिष्क्रमणा। ये घोड़ा बड़ा इमेज लग रहा है, इसका नाम है कंटका। जो सिद्धार्थ ने जंगल जाके जाने के बाद उनका हॉर्समैन चन्ना एंड घोड़ा ने वापस आएगा पैलेस को। वापस आने के बाद सात दिन के बाद ये घोड़ा मर जाएगा। मतलब जो सिद्धार्थ को ये घोड़ा को ज़्यादा अफेक्शन होते हैं दोनों के बीच में, उनका मास्टर जी ने जंगल चल गए बोल के ये खाना पीना छोड़ के आफ्टर सेवन डेज ये मर जाएगा। इसलिए उतना बड़ा इमेज लगा दिया घोड़ा का, इसका नाम है कंटका।
वाह
इसको ग्रेट डिपार्चर बोलता है, महाभिनिष्क्रमणा।
वाह, बहुत अच्छी जानकारी।
आइए,
दोनों तरफ गार्डन है, बैठने की व्यवस्था है इधर। दो सौ चौहत्तर एकड़ में बना हुआ ये पूरा सेटअप है। गाइड करिए ताकि आपको अच्छे से सब नॉलेज मिल सके, सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके।
सिद्धार्थ ने जंगल जाता है, जाने के बाद छः साल तपस्या करता है। जो छः साल में उनको पांच शिष्य स्टूडेंट्स इसको ऐड होते हैं। बट अम्मा प्लीज़, छः साल के बाद भी जो सिद्धार्थ को उनको हंड्रेड परसेंट नॉलेज नहीं मिलेगा। उन्हें सोचेगा इसी मार्ग को छोड़कर और एक मार्ग में जाना बोल के निर्णय लेते हैं। सो ऐसा निर्णय लेने के बाद उनके साथ होने वाला फाइव मेंबर्स स्टूडेंट्स ने गौतम I mean Siddharth को छोड़ के उनको निकल जाएगा। इसके बाद जो सिद्धार्थ ने ध्यान मार्ग में चल जाएगा फोर्टी एट डेज।
Uruvela village में जो पीपल ट्री बैठ के ध्यान में चल जाएगा। जो फोर्टी नाइन टू डे ने एक लेडी सुजाता देवी ने उनको पायस खीर बोलते हैं, इसको दे स्वीकार करने के बाद सिद्धार्थ को एनलाइटनमेंट होते हैं, जो उनको मालूम होने का ध्यान मार्ग को पब्लिक को बोलना बोल के एक उनको थिंकिंग आ जाएगा। Here Siddhartha became a Buddha enlightenment. इधर Sujata Devi offering the pious kheer दे रहा है, बट इसके पीछे एक पीपल ट्री दिख रहा है, इसको बोलते हैं बोधि ट्री आल्सो। ये बोध गया से लाया था। एक्चुअली टू थाउजेंड सिक्स में अमरावती है, एपी का capital city Amaravati also Buddhist place, उधर एक कालचक्र पूजा हुआ था टू थाउजेंड सिक्स में। Dalai Lama is a chief guest. जो दलाई लामा ने जनवरी फोर्थ को कालचक्र पूजा में अटेंड हुआ था अमरावती में, जनवरी थर्ड को इधर आया था, ये प्लांटेशन किया दलाई लामा ने छोटा पीस, ये बोध गया से लाया था छोटा पीस। देखे जाएंगे आइए।
तो देखिए अब ये बोध गया से लाया हुआ छोटी सी फांदी होगी ये। आज देखिए ये कितना बड़ा पेड़ हो गया है और दलाई लामा ने इसका इनॉग्रेशन किया था इस पेड़ का।
नागार्जुन सागर
वाह, बोधि वृक्ष कहा जाता है इसको।
आपको नीचे बोर्ड भी दिख रहा है,
वहाँ पे लिखा भी है दलाई लामा ने इनका इनॉग्रेशन किया था।
इसको अभी सिक्सटीन इयर्स बोध गया से लाया था।
देख सकते हैं आप दो हज़ार छह में इसको यहाँ पे लगाया गया था इस पेड़ के फांदी को, और अब देखिए कितना बड़ा हो गया ये पेड़। तो, तो दोस्तों अभी हम इस साइड आए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं भगवान बुद्ध और उनके शिष्य, पांच शिष्य जो थे प्रिय शिष्य, उनका आनंद भी था। जी बोलिए
जो सिद्धार्थ ने बुद्धा बनने का पहले उपन्यास first sermon of Gautam Buddha in Sarnath deer park, उनका पहले उपन्यास जो उनके छह साल तपस्या के बाद उनके साथ फाइव मेंबर शिष्य होते हैं ना स्टूडेंट्स, उनको फिर इधर मिलते हैं सारनाथ में, उनको पहले उपन्यास दिएगा जो गौतम बुद्धा ने।
जी।
इधर सिद्धार्थ या बुद्धा मतलब इसलिए मैं प्रोनाउंसिएशन बुद्धा बोल रहा है, जो बुद्धा ने पहले उपन्यास उनका फाइव मेंबर्स को देता है। ये भी मेटल का स्ट्रक्चर है। देखिए गौतम बुद्धा ने जो ध्यान मार्ग में जो उपन्यास का सिचुएशन आप देख रहा है, जो उपन्यास करने का समय ये पूरा फाइव मेंबर्स वेरी इंटरेस्ट से सुन रहा बोले, उनका फेस पोस्चर सब डिफरेंट डिफरेंट फेस पोस्चर सब देख सकते हैं। वेरी इंटरेस्ट से सुन रहा है पांच लोग बुद्धा बोलने का जो उपन्यास स्पीच को।
वाह, देख सकते हैं आप, हाँ एकदम टक लगा के सुन रहे हैं सब भगवान बुद्ध को।
First ceremony of Gautam Buddha in Sarnath, इसको बोलते हैं धम्मा
ये कहते हैं कि जब भगवान बुद्ध बुद्धा बने थे, उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और उन्होंने जब अपना फर्स्ट प्रवचन दिया था तब उनके जो शिष्य थे वो पांच शिष्य थे, वो पांच शिष्यों के सामने उन्होंने ऐसा प्रवचन दिया था। तो देख सकते हैं आप बाकी जो लोग हैं वो कितने ध्यान से सुन रहे हैं उनको और अपने वो नॉलेज जो है वो यहाँ पे इनके साथ बांट रहे हैं। तो ये यहाँ पे दिखाया गया है इस स्टैचू में। वाह भाई, बहुत बढ़िया चीज़ है यार, ज़बरदस्त। चलो आगे बढ़ते हैं हम।
हाँ, थोड़ा घाई घाई मत, घाई घाई मत करो।
ये पांच ही संगठन है, देखिए इसको बोलते हैं Mahaparinirvana.
Okay,
Mahaparinirvana I mean death of Gautam Buddha in eighty years, eight zero.
That's Kushinagar Uttar Pradesh. मतलब ये गौतम बुद्ध ने बौद्ध भिक्षु है ना, जो कोई विलेज आएगा भीख मांगने के बाद जो भिक्षा पात्र में जो चीज इसमें डालता है, इसको कंपलसरी स्वीकार करना है।
जी।
जो विलेज में जो डायरिया होता है, एक आदमी ने उनको डीकम्पोज फूड इसमें डालते हैं, उनको भी मालूम है, बट इसको जो चीज़ इसमें डालते हैं ये कंपलसरी खाना है, फेंकने का नहीं कोई चॉइस है, इसलिए उनको मालूम होने के बाद इसको खाएगा, बाद में उनको डायरिया शुरू होता है, बाद में उन जो
खाना है।
हा.
कुशीनगर में उनका देहांत होता है
अतिसार लागते त्यांना.
या अतिसार बोलते हैं, ये देहांत का है।
हम्म.
आपने अभी देखा था birth of Siddhartha and great departure, enlightenment, first ceremony, Mahaparinirvana.
तो यहाँ पे हम देख सकते हैं अभी ये जो है भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण का जो स्टैचू है।
ये पूरा पांच संगठनों को जो स्तूप के ऊपर फाइव आई का पिलर्स होते हैं।
और आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा वहाँ पे नक्शी काम ऐसा किया है कि भगवान बुद्ध को एक इंसान खाना ऑफ़र करता है और खाना ऑफ़र करने के बाद वो उन्हें खाना खाते हैं। वो शायद सुअर का मांस रहता है और जो उनको खाना नहीं रहता, लेकिन वो पात्र में जो कुछ भी दान देते हैं उसको खाना ही पड़ता है, ऐसा रहता है। इसलिए भगवान बुद्ध उस खाने का ग्रहण करते हैं और आ, उनको पहले से ही डिसेंट्री लगी रहती है, ऐसा हिस्ट्री में है, और जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये महापरिनिर्वाण का उनका स्टैचू है। वो जन्म से लेके मृत्यु तक भगवान बुद्ध के सारे यहाँ पे दिखाए गए हैं भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी हम बढ़ रहे हैं आगे अपने आगे लोकेशन पे। देखिए यहाँ पे मस्त फूल लगे हैं, दोनों तरफ गार्डन ही गार्डन है। और यहाँ पे हम जा रहे हैं मेन स्तूप की ओर। थोड़ा deekshabhoomi जैसा लुक आ रहा है ये। और चलते हैं अभी हम स्तूप की ओर। वाह, हर तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी है। हम यहाँ से गए थे और पूरा घूम के आए। वहाँ पे भगवान बुद्ध का पूरा जीवन चक्र वहाँ पे हमें देखने को मिला। काफ़ी खुशी हुई भाई मेरे को आज यहाँ पे आके, मंत्रमुग्ध हो गए, पॉजिटिव एनर्जी आई है। ये देखिए स्तूपा स्तूप, भगवान बुद्ध का स्तूप। हमें शूज़ निकालना पड़ेगा और शूज़ निकाल के हम फिर अंदर जाएंगे। ये फ़ोटो वोटो निकाल रहे हैं लोग, वाह ज़बरदस्त। यहाँ से देखिए यहाँ पे खाना वाना भी, खाने की व्यवस्था भी नहीं, यहाँ पे गार्डन भी है छोटा सा। मतलब ये स्तूप के पूरे चारों ओर जहाँ जहाँ भी जाएंगे हम, गोल घूमेंगे, वहाँ पे हमको गार्डन देखने को मिलेगा। नीचे नीचे में कुछ ऑफिसेज वगैरह टाइप का है। हम चल रहे हैं ऊपर। यहाँ पे शूज़ निकालना है तो अपन शूज़ निकाल लेते हैं पहले। चलो भाई,
में कुछ ऐसा सीमेंट वर्क ऐसा लगेगा, ये सीमेंट वर्क नहीं, ये सैंडस्टोन है, सैंडस्टोन। या आपने अभी तक देखा था ना पांच संगठना, एक एक पिलर एक एक स्टोरी को रिप्रेजेंटेशन दे रहा है।
ओके।
जो जो पहला पिलर दिख रहा है ना, इसका अभी तक देखिए, जो mother Mayadevi delivery baby under the Sala Vriksha, I mean this birth of Siddhartha.
लुम्बिनी वन में ऊपर दिख रहा है ना एक ऐरावत, मतलब उधर मदर मायादेवी को स्वप्न में आ जाएगा, ऐरावत उनका पेट के अंदर चल गए बोल के, मतलब ये पिलर का इंडिकेशन है birth of Siddhartha. Second departure, इसको ग्रेट डिपार्चर बोलते हैं, महाभिनिष्क्रमणा। उनका पैलेस को, पत्नी को, बेटा को, पेरेंट्स को पूरा सैक्रिफाइस करके जंगल जा रहे तपस्या करने के लिए। घोड़े के ऊपर बैठ के, घोड़ा का नाम है कंटका। आप इधर देख सकते हैं जो बोधि ट्री इधर सिद्धार्थ ने buddha बन लेगा, एनलाइटनमेंट। ये फर्स्ट सेरेमनी पहले उपन्यास इन सारनाथ धर्मचक्र आपको दिख रहा है, इसको बोलते हैं धर्मचक्र प्रवर्तना बोलते हैं। तो फिफ्थ वन महापरिनिर्वाणा इन कुशीनगर उत्तर प्रदेश। ऊपर देखिए स्तूपा दिख रहा है, मतलब उनका देहांत। बट जो आप इधर देख रहा है ना, एक एक पार्ट है पूरा ऐसा सीमेंट ऐसा दिख रहा है, ये पूरा सैंडस्टोन है। मदर माया देवी जो उनका डिलीवरी होने का सिस्टम है जो लुम्बिनी वन में, इसको साला ट्री बोलते हैं। ये सेम स्ट्रक्चर देखिए, छोटा पीस में ये बड़ा वाला। बट इसको बनने के लिए एक्चुअली this project two thousand three में स्टार्ट हुआ एंड this year inauguration हुआ, but that only five parts only, अभी बाकी है बहुत काम है करने के लिए। बट ये इसको बनने के लिए टोटली वन थर्टी एट माजी प्लीज वन थर्टी एट अम्मा वन थर्टी एट स्कल्पचर्स को स्पेशली ट्रेनिंग दिया, जो देखने का पूरा कार्विंग जो शिल्पास पूरा इधर रेडी किया था, इधर अटैच किया, इधर बाहर नहीं। Everything is doing here only. Okay please चलिए। आपको भी मालूम है पूरा गौतम buddha का जो लाइफ स्टोरी है, ये ग्रेट डिपार्चर महाभिनिष्क्रमणा। एंड जो आप इधर देख रहे हैं, जो सिद्धार्थ ने जंगल जाने के बाद उनका हॉर्समैन चन्ना को वापस भेज रहा है उनका पैलेस को, मतलब जो मैं जंगल आने का समाचार मेरा पिताजी सिद्धार्थ महाराज इंफॉर्मेशन दे बोल के उनका हॉर्समैन चन्ना को रिटर्न भेज रहा है उनका पैलेस को। ऐसा उनका हॉर्समैन चन्ना ने पैलेस को रिटर्न जाने के बाद ये फादर ऑफ सिद्धार्थ सिद्धोधना महाराज से बोल रहा है, आपका बेटा ने जंगल चल गया तपस्या करने के लिए, जो सती को मालूम करने के लिए। सो ऐसा समाचार सुनने के बाद उनने हाथ ऐसा पकड़ के बेटा चल गए बोल के रो रहा है। बट ऐसा समाचार सुनने के बाद wife of Siddhartha Yashodhara unconscious position बेहोश होके गिर गया, पूरे दास उनको पकड़ के सेवा कर रहा है। जो इंपॉर्टेंट बात है, घोड़ा, इसका नाम है कंटका, ये भी रो रहा है उनका मास्टर जी ने जंगल चल गए बोल के। Very delicate feelings also created on the sandstone. आइए, ये पूरा ओपन एरिया है ना, जो बारिश के दिन बारिश पूरा बाहर आने के लिए ऐसे इसमें इसके अंदर इंटरनली तैयार किया गया। आइए,
सही है, पानी जाने के लिए।
जो चीज आप देख रहे हैं पूरा buddha रिलेटेड सैंडस्टोन का है। ये पूरा कड़पा डिस्ट्रिक्ट से लाया था।
ये देखिए भगवान buddha और उनके वाह,
एक मिनट लगेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, आ जाओ।
ये लाइफ ऑफ साइकिल बनाया गया ये।
नागमुचलिंद्र ने तपस्या करने का,
ये ऐसा सेम हमें नागलोक में भी देखने को मिलता है। Yes, life of circle.
ये भव चक्र है, भव चक्र।
क्या संबंध है
आप देख रहे हैं ना, उधर देखा था फाइव
थोडं हिंदूचं पण टाकतात ना ते. पण आपण तिथं लेण्यामध्ये पण नाग होते हा तर लेण्या
चलो भाई पूरा एक चक्कर मार लेते, प्रदक्षिणा कर लेते हैं। आप देखिए पूरा जहाँ तक आपकी नज़र जाएंगी इन्होंने वो ही कोर के रखा है, मतलब भगवान बुद्ध का जीवन चक्र पूरा यहाँ पे डाला गया है। देख सकते हैं आप, जो भी है भगवान बुद्ध अपने शिष्यों के साथ उनको शिक्षा देते हुए, ये भिक्षा मांगते हुए देखिए,
एक्चुअली थ्री पार्ट्स है स्टोन का।
ये देखिए यहाँ पे बीच में
आता आता ताई राहिली असती तर बोलली असती मला. प्रदक्षिणा घाला फिर घुसेंगे म्हणलं बिहार में. घुसेंगे शब्दासाठी कॉमेडी करत राहतो.
ये कोणाची मूर्ति है? तारा। अरे बहुत घाई में है हमारा गाइड, चलो भाई पास में।
स्टैचू ने निर्माण किया था। एक्चुअली श्रीलंका में अनुराधापुरा बोल के एक डिस्ट्रिक्ट है, अनुराधापुर, इसी के अंदर एक अवाखाना बोल के विलेज है, जो इसी विलेज में जो बड़ा स्टोन है, बिग स्टोन, इसी को गौतम बुद्ध स्टैचू ने किया था जो पुराना दिन में, टोटली सत्तावन फीट, इसको बोलते हैं अवाखाना बुद्धा। इसका मॉडल है made by only concrete and moulds में लगा दिया। जो ट्वेल्व ईयर्स के पहले, बारह साल के पहले श्रीलंका का कल्चरल मिनिस्टर महेंद्र पाल अभयवर्धन इसको इनाग्रेशन किया। अभी जो श्रीलंका का सिचुएशन थोड़ा बैड है, बट कुछ अभी नहीं कुछ काम कर रहा है। इसके समय जो किया था ना वही है, बाद में कुछ किएगा। ये पूरा five acres belong only Sri Lanka country है, इसको बोलते हैं अवकाना बुद्धा।
तो इस तरफ आप देख सकते हैं ये जो भगवान बुद्ध की जो स्टैचू है, ये श्रीलंकन गवर्नमेंट ने यहाँ पे पाँच एकड़ जगह ली है और वो अपने हिसाब से इसे जैसे श्रीलंकन स्तूप रहते हैं वैसे बनाने वाले हैं, ऐसा गाइड ने हमको बताया। तो अभी जो श्रीलंका में जो हालात है उसकी वजह से यहाँ का काम रुका हुआ है। हाँ देखिए यहाँ पे इसका नाम रहेगा ध्यान वनम। आप देख सकते हैं पूरा पाँच एकड़ की जगह है, हर तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी है। और ऊपर से अगर देखेंगे तो पीछे पूरी भगवान बुद्ध की मूर्ति के पीछे पूरा आपको जंगल ही जंगल, पहाड़ी पहाड़ दिखेगा। ये जो मूर्ति है वो मूर्ति भी आप देख सकते हैं, जिस तरह श्रीलंकन मूर्तियाँ रहती है भगवान बुद्ध की, उस तरह की ये प्रतिमा है। देख सकते हैं आप यहाँ पे एंट्री में ही इनकी दीवारें वगैरह कैसे बनाई है, थोड़ा श्रीलंकन
उभंच राहा, कारण की नाही पायऱ्या हे आहेत ना आपल्याला.
इसमें ये दिख रहे हैं,
चला.
देख सकते हैं आप। ये बंद करके रखे हैं अभी। श्रीलंकन संस्कृति हमको पत्थरों पे देखने को मिलती है। देखिए वाह, मेरे ख्याल से कम से कम पच्चीस फीट के आसपास की होगी ये मूर्ति, पच्चीस तीस फीट होगी। और श्रीलंकन संस्कृति के हिसाब से वो भगवान बुद्ध का चेहरा है, देख सकते हैं आप। और दीवारों पे भी ये थोड़ा श्रीलंकन पद्धति जो रहता है उनका ड्रैगन वगैरह नहीं देख सकते हैं। इधर
बस क्या जी।
दीवारों पे देखिए आप श्रीलंकन संस्कृति देखने को मिलती है। ये हमारे इधर की फ़ोटो निकालना ही होता नहीं इनका। चलो भाई ये देखिए सही है। तो मूर्ति के बैक साइड आप देख सकते हैं इस तरफ पूरा जंगल ही जंगल है। ये पूरी जगह है श्रीलंकन सरकार ने ली है बुद्ध टेम्पल के डेवलपमेंट के लिए। देखिए भाई यहाँ से देखिए बैक साइड से बुद्ध प्रतिमा, सुंदर अद्भुत नज़ारा भगवान बुद्ध के प्रतिमा का। इसे देख के आप पॉजिटिव एनर्जी आती है, मंत्र मुग्ध जाता है इंसान यार। इतनी सुंदर प्रतिमा है ये भगवान बुद्ध की।
इसके बारे में बोल सकते हैं king Ashoka Kalinga war.
Ashoka,
So Kalinga war होने के बाद किंग अशोका ने बुद्धिस्ट बनने के बाद बुद्धि गौतम बुद्धा को I mean Buddhism को ज़्यादा डेवलपमेंट करते हैं। जनरली अब एक छोटा बात है, कोई लोग अब जैसा नागार्जुन सागर आते जो गौतम बुद्धा का प्रतिमा को स्तूपा को देख के ऐसा सोचेगा गौतम बुद्धा ने इधर आया था, तपस्या किया, इसलिए उनका पूरा प्रतिमा लगा दिया बोल के। The totally wrong, because Gautam Buddha belongs to six century B C. इधर का हिस्ट्री है थर्ड सेंचुरी, ये आचार्य नागार्जुन का टाइम है, उनके के बारे में उधर बता दूंगा और एक थोड़ा दूर जाने के बाद आचार्य नागार्जुन के बारे में। बट जो ऐसा गौतम बुद्धा का बुद्धा ने इधर नहीं आया था, उनका जो अस्तित्व ने इधर लाया था थर्ड सेंचुरी बी सी में। जनरली गौतम बुद्धा मरने के बाद उनका अवशेष को अस्थि को आठ भाग डिवाइड किया था। एक राजा ने राज के ऊपर जो युद्ध होने के बाद हारने का राजा के पास होने का इकोनॉमिकल सोर्सेस पूरा जो विक्टरी होने का राजा ने आक्रमण करके आते, इसी समय जो उनके पास होने का गौतम बुद्धा रिलिक्स को भी जमा करने का आचार था। अच्छा, थर्ड सेंचुरी बी सी में किंग अशोका ने ज़्यादा रिलिक्स को गौतम बुद्धा का अस्थि को जमा करता है। आफ्टर कलिंग वार ने बुद्धिस्ट बनने के बाद उनका टाइम में एटी फोर थाउजेंड स्तूपा को निर्माण करते हैं। जो अपने इंडिया में अलग अलग देशों ने Buddhism को देख रहा है, this ninety nine percent cause of King Ashoka only. उनका बेटा महेंद्रा, बेटी संगमित्रा को उनका गौतम बुद्धा का जो अस्तित्व देखे ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज को भेजते हैं। ऐसा श्रीलंका, सो इसी समय श्रीलंका को सिंहला बोलने वाला था, जो सिंहला जाने के समय इसी प्लेस में कुछ दिन स्टे किया था उनका बेटा बेटी ने। इधर का सिविलाइजेशन को अट्रैक्शन होने के बाद उनने Buddhism का स्थापना किया था। बाद में शातवाहन राजा, बाद में इक्ष्वाकु राजा ने उसको स्वीकार करके ज़्यादा डेवलपमेंट किया। पहले इक्ष्वाकु राजा में लेडीज ने, क्वींस ने पहले इसको स्वीकार किया था, बाद में जेंट्स ज़्यादा। बट थ्री हंड्रेड के ईयर्स के बाद जो पूरा जो हिंदुइज्म वैदिक मत से पूरा कन्वर्शन हो रहा है Buddhism, इसलिए जो हिंदू लोग ने गुरु ने क्या सोचा, ऐसा छोड़ दिए तो टोटली हिंदुइज्म कोलैप्स हो जाएगा। बट इसको रोकने के लिए क्या किया, जो Buddhism को डेवलपमेंट के लिए जो डोनेशंस देते ना, इसको टोटली बंद कर दिया। इसलिए टोटली बाद में कोलैप्स होकर मट्टी में चला गया था। बाद में एक एक खुदाई में मिला है, खुदाई के बारे में बाद में बता दूंगा। आइए प्लीज। उनके नाम के ऊपर अभी नागार्जुना सागर नाम आपने बोल रहा है।
This person belongs to second and third century A D Ikshvaku dynasty. तो तक्षशिला नालंदा में उनका कोर्स कंप्लीट होने के बाद इसी प्लेस को आया था। इन्होंने इधर महायाना Buddhism को स्थापना किया था। इसके साथ एक बड़ा यूनिवर्सिटी को भी निर्माण किया। इसी यूनिवर्सिटी में इसी यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए जो अलग अलग देशों से स्टूडेंट्स आने वाला था, जैसे टिबेट, थाईलैंड, जापान, श्रीलंका, इधर उनका कोर्स स्टडी टोटली कंप्लीट होने के बाद ये पूरा स्टूडेंट्स उनका ओन प्लेस जाके इधर का Buddhism एंड ऑल सब्जेक्ट्स उनका देश में जो प्रचार करने का आचार था, इसलिए उनके नाम के ऊपर, गुडविल के ऊपर नागार्जुना सागर प्रोजेक्ट एंड कल आप जाने का नागार्जुनकोंडा म्यूजियम नाम लगा दिया। एक्चुअली इसका नाम है नंदीकोंडा प्रोजेक्ट बोलते हैं। मतलब नागार्जुना सागर डैम ने nineteen fifty five December tenth को नेहरू जी ने फाउंडेशन किया और नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में जो डैम का वर्क स्टार्ट हुआ और nineteen sixty seven August fourth को इंदिरा गांधी ने पानी को रिलीज किया था। मतलब ये डैम को फाउंडेशन करने वाला नेहरू जी, बट इसको ओपन करने वाले को बेटी इंदिरा गांधी बारह साल के बाद। But totally Nagarjuna Sagar dam ने नाइनटीन सेवेंटी टू में कंप्लीट हो गया। नागार्जुना सागर डैम मतलब टोटल इसको बोलते हैं मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट बोलते हैं। पहले कल्टीवेशन जो एपी तेलंगाना में तेईस लाख एकड़ को इरिगेट करता है। Second is a drinking purpose, third is a hydel power बिजली बनने के लिए we can produce totally nine sixty five megawatts. हमको इसी प्रोजेक्ट को दो कैनाल से इसको इरिगेशन कैनाल्स बोलते हैं, right canal and left canal. Right canal का नाम है नेहरू कैनाल बोलते हैं, लेफ्ट कैनाल को लाल बहादुर शास्त्री कैनाल। जो लेफ्ट कैनाल पूरा तेलंगाना को पानी जाता है, जो राइट कैनाल में नेहरू कैनाल टोटल आंध्रा को पानी जाता है, खेती को देता है। इसके ऊपर भी जो छोटा छोटा पौरज भी है, इसमें राइट कैनाल में नाइन्टी, लेफ्ट कैनाल में सिक्सटी, मेन पौरज में eight hundred fifteen megawatts, totally nine sixty five megawatts हम प्रोड्यूस कर सकता है। बट जो नागार्जुना सागर डैम निर्माण करने के समय डेली forty five thousand people इसमें काम किया, इसमें forty thousand labour and five thousand engineers जो बारह साल काम करने के बाद डैम को एक रूप आ गया। बट जनरली अपने डैम के ऊपर से देखने से ऐसा वॉल ऐसा दिखेगा, the totally five kilometres four thousand eight hundred ninety seven metres approximately five kilometres length होते हैं जो नागार्जुना सागर डैम ने। जो आप नदी का नाम आपको भी मालूम है ना, Krishna river from Mahabaleshwar Satara district in Maharashtra, बाद में कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश।
कृष्णा
इसी के बाद जो आफ्टर विजयवाड़ा बैग बंगाल में मिक्स होते हैं, जो प्लेस अमसला देवी में जो समुद्र में मिलते हैं कृष्णा रिवर में। प्लीज़ आइए, ये आचार्य नागार्जुन है। बट और एक इम्पॉर्टेंट बात है, जो आचार्य नागार्जुन ने उनके लिए टोटल डिटेल्स आप किधर भी नहीं मिलेगा। जो आप चीज़ है उनका तस्वीर देख रहे हैं, टोटल ओनली एस्टिमेटेड ऊहा चित्र मात्र में आप देख सकते हैं। But there is no original structure. जो आचार्य नागार्जुन किधर से आया, उनका फैमिली किधर गया, किधर चल गया, किसको भी मालूम नहीं, कोई बुक में भी नहीं लिखा है। आइए please.
Dandi March.
March I mean generally जो सॉल्ट का मूवमेंट बोलते हैं, ये या नमक के लिए।
नमक के लिए
आ, ये देखिए नेहरू जी जो हमारा राजांग में स्वीकार करने के लिए जो धर्मचक्र एंड इसका सिंबल को, the third one Ambedkar Buddhism को स्वीकार करने का है।
Baba Saheb
This three only modern, ये पूरा एंशिएंट स्ट्रक्चर है। प्लीज आइए, प्लीज साइलेंस मैडम, थोड़ा हम ध्यान मंदिर के अंदर जा रहे हैं, प्लीज अम्मा आइए।
राजेंद्र प्रसाद आहे ते संविधानच आहे ते।
फाइनली अभी हम बौद्ध स्तूप के अंदर जा रहे हैं दोस्तों। सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको मिल गई होगी। चलो अभी भगवान बुद्ध के दर्शन करते हैं हम। चलिए, आप इस स्तूप में चारों ओर से कहीं से भी एंट्री कर सकते हैं और आप एक जैसे ही मूर्ति आपको चारों ओर मिलेगी। वाह, आप ऊपर का नज़ारा देखिए यार, इतनी शांति और मस्त ठंडा वातावरण है यहाँ पे। बाप रे, ये ऐसी आपको चारों ओर से मिलेगी। इस तरफ देखिए आप, ये जो रोज़ पेटल्स रहते हैं, कमल रो अपने गुलाब के पत्ते, गुलाब के पत्तों जैसा ये पूरा ये इसका ये बनाया गया लुक
ले लो, लाइटिंग डाल रहा है। पहले छोटा एक प्रदक्षिणा करेंगे अम्मा, आ जाओ, एक मिनट एक मिनट आइए प्लीज।
देखिए आप। चलो आपको दिखाते हैं भाई
इसको ये मेडिटेशन हॉल है, इसको बोलते हैं अष्टबुद्धा सिस्टम भी बोलते हैं।
मेडिटेशन हॉल।
आप देखिए four sides four corners Gautam Buddha का जो प्रतिमा आप दे सकते हैं,
जी जी जी,
एट प्रतिमा, आठ प्रतिमा दिख रहा है। जो आप लोटस का सिंबल दिख रहा है ना, पूरा लोटस है, पूरा मेड बाय एल्यूमिनियम। जो ऊपर का स्काई भी एल्यूमिनियम है। This only for meditation purpose, ध्यान करने के लिए यूज करने के लिए प्लेस है। ये पूरा जो कंक्रीट एंड स्टोन, अभी लाइट डाल रहा है। एंड इसको देखिए योग मुद्रा बोलते हैं ना, पंच मुद्रा बोलते हैं, ध्यान मुद्रा, स्पर्श मुद्रा, उपन्यास मुद्रा। ये पूरा सेंट्रल एसी सिस्टम है। ये only meditation purpose.
ये लाइट लगने के बाद तो और ज़बरदस्त हो गई।
And this also call lighting अभी डाल रहा है, मैं भी बोला था अभी लाइटिंग ऑन कर रहा है।
देखिए वाह, आसमान लग रहा है पूरा, खुला आसमान।
स्काई।
अंदर में आप देख सकते हैं बैठने की व्यवस्था भी है और यहाँ पे बैठ के आप ध्यान वगैरह मेडिटेशन वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे में पूरा मार्बल लगा है, पूरा शांति लग रही है यहाँ पे, मस्त और अच्छा लग रहा है। और ये पूरा यहाँ से लेके ज़मीन से लेके तो ऊपर तक सत्तर मीटर तक का है। ऊपर में आप देख सकते हैं ये आसमान बनाया है, खुला आसमान, पेंटिंग हुई है और लाइट लगने के बाद कितना ज़बरदस्त लग रहा है। भगवान बुद्ध की तो मैंने आपको प्रदक्षिणा करा दी। ये देखिए लोटस के आकार है, रोज़ पेटल जैसा इसको बनाया है, रोज़ पेटल्स रहते हैं भाई ऐसे, सही लग रहा है। लोटस, लोटस के आकार में इसको शेप दिया है, ऐसा गाइड ने बताया, सही है भाई। और ये देखिए भगवान बुद्ध ध्यान मुद्रा में है, बहुत बढ़िया। दोस्तों आपको ऑलमोस्ट सब कुछ बता के हो गया, दिखा के हो गया है मेरा बुद्धवनम में, वो आपको बता के हो गई। I hope आपको पसंद आई हो। और इस तरफ आप देख सकते हैं ये स्टाफ का खाना भी चल रहा है ऑलमोस्ट सब कुछ कवर करने की कोशिश की मैंने, तो कुछ भी मिस नहीं किया। और गाइड भी लिए हमने प्रॉपर, ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। और ये जो देख रहे हैं आप आर्ट, ये कम से कम ये ऐसे हज़ारों ऐसी फ्रेम लगी है पूरा ऑल ओवर ये स्तूप के स्तूप में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप सबको मेरा वीडियो पसंद आया हो, आपने बुद्धवनम की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई हो। तो इस वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूले। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।